Hello students, welcome back to the chapter number six. So hopefully अब तक जो चैप्टर्स हमने किए आपने सारे के सारे रिवाइज कर लिए होंगे, राइट? और जब मैंने आपको स्पेसिफिकली बताया था कि जो आपका बैलेंस ऑफ पेमेंट तक का टॉपिक है वो काफी इंपॉर्टेंट है, थोड़ा टेक्निकल है, लेकिन क्योंकि आपके पास बेसिक्स भी था बैलेंस ऑफ पेमेंट की अगर मैं बात करूं तो इट वाज समथिंग जिसका बेसिक्स आप ऑलरेडी पढ़ भी चुके हो, आपको ऑलरेडी आता भी है। तो आज के लेक्चर में अब जो आगे हमारे पास टॉपिक्स है वो मेजरली स्टूडेंट इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस के बारे में है कि जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस है वो क्या है, वो कैसे काम करती है, वो मेजरली हमें पढ़ना है। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखो मैं आपको एक छोटा सा इंट्रो दूंगा कि जो आपका इंट्रोडक्शन है उस इंट्रोडक्शन में हमें मेजरली जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन आज डिस्कस करनी है that is world trade organisation और एक general agreement on trade and tariffs. ठीक है, आप में से ऑलमोस्ट 99% स्टूडेंट्स ने इन दोनों ही ऑर्गेनाइजेशंस का नाम ऑलरेडी सुना होगा, क्योंकि इट इज समथिंग जो हमें सेवेंथ एट्थ से world trade organisation, तो हमें सेवेंथ एट्थ से जब हम इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस यूएनओ, यूनिसेफ, यूनेस्को ये सब पढ़ते हैं तब हमें डब्ल्यूटीओ का नाम भी पढ़ाया जाता है, राइट। तो एक्चुअली था क्या, जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है कि 1947 से पहले हर कंट्री जो थी वो अपने लेवल पे कोई भी टैरिफ वगैरह इंपोज करने के लिए फ्री थी। मतलब हर कंट्री का भाई अपने अपने राइट्स थे कि अगर मुझे किसी कंट्री के साथ ट्रेड करना है या ट्रेड नहीं करना है तो मैं अपने लेवल पे क्या कर सकता हूं, मैं अपने लेवल पे जो टैरिफ्स हैं वो इंपोज कर सकता हूं। लेकिन अपने लेवल पे टैरिफ इंपोज करने में एक प्रॉब्लम थी। प्रॉब्लम क्या थी कि अगर आप टैरिफ वगैरह इंपोज करोगे तो एक तरह की रिस्ट्रिक्शन है और रिस्ट्रिक्शन में you may lose your market, है ना। हो सकता है कि भाई आपको मार्केट ना मिले, क्योंकि हो सकता है कि ये पॉसिबिलिटी बन जाए कि अगर आपने अपना लगा भी लिया कि चलो भाई इंपोर्ट के ऊपर ड्यूटीज लगा देते हैं तो दूसरी कंट्री वो ड्यूटीज के चक्कर में ट्रेड ना करे, right. So this generally evoked a retaliatory action by its trading partner. अब मैं अगर टैरिफ इंपोज करूंगा अपनी कंट्री में कि भाई इस देश से जो भी सामान मंगाओगे तुम्हें तो इंपोर्ट ड्यूटी देनी पड़ेगी। अब क्योंकि मैं ऐसा कर रहा हूं तो जाहिर सी बात है ना कि सामने वाली कंट्री के कि अच्छा तू ऐसा करेगा हम छोड़ देंगे, हम भी यही करेंगे। तो इसलिए उसमें होता क्या था, एक रिटेलिएट एक्शन जो था, मतलब एक तरीके से रिवेंज वाला एक्शन जो ट्रेडिंग पार्टनर्स था उसमें देखने को मिलता था। In fact, the Great Depression of 1930 saw high watermark of protectionism. अब स्टूडेंट्स यहाँ पे एक वर्ड हमें समझना है, ठीक है, इसका इंटरनेशनल ट्रेड के अंदर बहुत इंपॉर्टेंस है, Great Depression. So what is that Great Depression? Great Depression क्या है, अगर आप लोगों को याद हो, एक मिनट मैं कोई और लेता हूं कलर, यहाँ शीट हमारे पास कोई खाली है क्या?
आ, है तो नहीं, मैं यहाँ पे आपको बना के दिखाता हूँ। देखो एक्चुअली हुआ क्या, जो 1914 से लेके स्टूडेंट 1918 तक का जो वर्ल्ड वॉर वन चला, ठीक है, इस वर्ल्ड वॉर वन के अंदर अब देखो छोटी सी हिस्ट्री पढ़ लो, ये इकोनॉमिक हिस्ट्री भी है, ये काम किया इसलिए मैं आपको समझा रहा हूँ। तो वर्ल्ड वॉर वन जब हुआ तो आपको पता है कि दोनों ही वर्ल्ड वॉर में, वर्ल्ड वॉर वन और वर्ल्ड वॉर टू, दोनों ही वर्ल्ड वॉर के अंदर जो आपका डोमिनेटिंग कंट्री थी वो जर्मनी थी। जर्मनी जो था वो बहुत बढ़ चढ़ के दोनों ही वर्ल्ड वॉर में उसमें पार्टिसिपेट किया था, राइट स्टूडेंट्स। अब प्रॉब्लम क्या थी कि वर्ल्ड वॉर वन जब आया तो कंट्रीज के ना रिसोर्सेज पूरी तरीके से खत्म हो गए थे, ठीक है। और 1918 के अंदर अब ये जो यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका है, जो आज एक बहुत बहुत स्ट्रॉन्ग इकोनॉमी बन के बैठा हुआ है, उसने दोनों ही वर्ल्ड वॉर को ना एक वॉर ना मानो, एक प्रॉब्लम ना मानो, क्योंकि वही every problem has a problem until you won't be able to find a solution for it. तो उसने अपॉर्चुनिटी के तौर पे वर्ल्ड वॉर वन को देखा। किसने? यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका ने। उसने यूरोप को बोला कि भाई तुम्हें लड़ाई करनी है तुम लड़ो, जितना तुम लड़ सकते हो तुम लड़ाई करो, मैं तुम्हें वेपन्स की सप्लाई करता हूं, मैं तुम्हें food, consumer goods, capital goods सब मैं सप्लाई करता हूं। और यूरोपियन कंट्रीज को बोला तुम्हें अगर लड़ाई करनी है तो तुम लड़ाई कर सकते हो, मेरी तरफ से तुम फ्री हो। अब आप समझो स्टूडेंट्स के यहाँ पे प्रॉब्लम क्या आई। प्रॉब्लम ये आई कि सारी कंट्रीज लड़ रही थी और यूएस से उनको सप्लाई कर करके कर करके अपना जो मतलब अपना जो फॉरेन ट्रेड था उसको बिल्ड करता गया और बहुत अच्छे खासे अमाउंट में गोल्ड रिजर्व्स उसने जमा कर लिया, क्योंकि उस टाइम पे गोल्ड चला करते थे, ऐसे international acceptable currency US dollar उस टाइम पे थी नहीं, तो वो गोल्ड जो है वो जमा करता चला गया, ठीक है। जब 1918 में वॉर एंड हुई, ठीक है, तो उस टाइम पे हुआ ये कि जो अलग अलग देश थे वो सारे बर्बाद हो गए, डिस्ट्रॉय हो गए। तो यूएस ने तब भी अपनी सप्लाई जारी रखी कि भाई मैं तो अपनी सप्लाई भेजता रहूंगा। सारे यूरोप को बोला कि तुम्हें जो भी सामान जब भी चाहिए तुम मुझसे बोल सकते हो, मैं तुम्हें सामान देने को रेडी हूं, ठीक है, मैं आपको सप्लाई करता हूं। यूएस ऐसे करके मतलब लीडिंग सप्लायर बन गया पूरे वर्ल्ड के अंदर। अब हुआ क्या, एक टाइम पीरियड आया ऑलमोस्ट आप कह सकते हो 1929 का, 29-28 के टाइम पे हुआ स्टूडेंट्स ये कि ना अब क्योंकि देखो 1918 में वॉर एंड हो चुकी है, अब 10 साल हो चुके हैं, हर कंट्री अपनी कुछ ना कुछ तो प्रोडक्शन करेगा ही करेगा ना, ऐसा तो नहीं कि वो प्रोडक्शन नहीं करेगा, ठीक है। अब धीरे धीरे उन कंट्रीज ने भी अपनी प्रोडक्शन करनी शुरू कर दी, कर दी, कर दी, कर दी, और धीरे धीरे करके जो यूएस का एक्सपोर्ट था वो ग्रेजुअली फॉल होना शुरू कर गया। 1929 का एक टाइम पीरियड ऐसा आ गया कि ना जो कंट्रीज थी उन्होंने यूएस के सामान लेने के लिए मना कर दिया कि भाई हमारे को तो इतनी जरूरत अब है नहीं। अब प्रॉब्लम ये आ गई कि एग्रीकल्चर का सारा का सारा सामान जो था यूएस के पास बच गया।
अब जो फार्मर्स थे उनको अपने लोन देने थे वापस, तो लोन देने के चक्कर में उन्होंने जितना पैसा अपना स्टॉक मार्केट, मतलब कि मानो नाइनटीन ट्वेंटीज के अंदर यूएस का स्टॉक मार्केट फ्लरिश कर रहा था, मतलब बहुत बहुत अच्छा, इतना अच्छा कि नाइनटीन ट्वेंटीज में यूएस का स्टॉक मार्केट कुछ ऐसा हो गया कि मतलब बार बार कहते हैं कि मोची ने भी, ठीक है, मतलब सबने पैसा डाला उसके अंदर बिना सोचे समझे कि भाई पैसा तो बढ़ ही रहा है तो बढ़ने दो, ठीक है। जबकि अब धीरे धीरे करके वो जो पैसा बढ़ने का जो बबल था वो बर्स्ट तो होना ही था। तो 1929 के अंदर सारे के सारे फार्मर्स ने अपना पैसा बैंक से निकाला कि भाई हमें तो पैसा चाहिए क्योंकि हमारी तो फसलें बिकी नहीं, हम अपना डेट कहाँ से देंगे। इस चक्कर में यूएस के जो बैंक थे वो बैंकरप्ट हो गए। वो बैंकरप्ट होने की वजह से स्टूडेंट प्रॉब्लम किस चीज की आ गई कि जो पैसा बैंक्स ने स्टॉक मार्केट में निकाल लगा रखा था वो सारा पैसा स्टॉक मार्केट से निकाल लिया गया और यूएस की जो इकोनॉमी थी वो क्या हो गई, बिल्कुल कचड़े में चली गई, ठीक है। तो उस टाइम पे जब पूरा का पूरा वर्ल्ड एकदम से इतना नीचे डाउन आ गया टैरिफ्स और सब चीजों की वजह से, इस प्रॉब्लम की वजह से, तो जो ग्रेट डिप्रेशन था, जो उसी ने इसे ग्रेट डिप्रेशन कहा गया था, ग्लोबल रिसेशन कहा गया था, क्योंकि स्टूडेंट ये शुरू तो यूएस में हुआ था लेकिन इसने दुनिया के उस टाइम की जितने बड़ी इकोनॉमीज थी सबको अफेक्ट किया। कैसे? क्योंकि 1918 की वॉर एंड में जर्मनी को रिस्पॉन्सिबल पाया गया था, जिसमें जर्मनी को बोला गया कि भाई जितनी भी वॉर की वजह से जो डिस्ट्रक्शन हुआ है उसका पेमेंट तुम करोगे, और इस पेमेंट को करने के लिए जर्मनी ने, Germany took a loan from United States of America. तो यूएस ने जब क्राइसिस आए तो यूएस ने बोला जर्मनी को भाई मुझे तो मेरा पैसा वापस चाहिए। And at the same time US ने काफी सारा मनी लेंड कर रखा था ब्रिटिश गवर्नमेंट को, बिकॉज uh, वो रूल करते थे दूसरी कंट्रीज के ऊपर। तो उन्होंने कहा कि भाई हम तुम्हें पैसा देते हैं, तुम्हें लड़ाई झड़ाई जो भी करना है दूसरे देशों को एक्वायर करना आप करो, लेकिन उसके लिए जो पैसा चाहिए आप हम, हम दे देते हैं। तो यूएस ने जितने भी देशों के साथ उसके ट्रेड से किसी भी फॉर्म में सबसे अपना पैसा वापस मांगा, जिसकी वजह से जो यूएस के क्राइसिस थे, ठीक है, वो कहां तक पहुंच गए, वो दुनिया के जो मेजर जितनी भी कंट्रीज उस टाइम की इकोनॉमीज हुआ करती थी उन सब में पहुंच गए। एंड दैट इज वाई कि ये जो एक रिसेशन था, ठीक है, मतलब यूएस का जो प्रॉब्लम था वो एक ग्लोबल रिसेशन के तौर पे सामने आया, ठीक है स्टूडेंट्स। चलो आगे बात करते हैं। In fact the great depression of 1930 saw high watermark of protectionism. अब क्यों? क्योंकि जैसे कि मैंने आपको बोला कि अभी अभी मैंने क्या समझाया कि यूएस प्रॉब्लम में क्यों पड़ा, क्योंकि यूएस का सम्मान लेने से मना कर दिया। उन देशों ने बोला कि भाई तुमने 1918 से लेके उन्नीस सौ उनतीस से तुम इंपोर्ट ही करे जा रहे हो, कुछ अपने इंडस्ट्रीज को भी तो ग्रो करने दो। तो प्रोटेक्शनिज्म 1930s के अंदर प्रोटेक्शनिज्म के कॉन्सेप्ट को बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस दी गई, जिसका मतलब था कि जो आपकी डोमेस्टिक इंडस्ट्रीज हैं उनको पनपने दो, उनके जो ट्रेड्स हैं उनके ऊपर भरोसा करो, देन कि तुम सिर्फ इंपोर्ट इंपोर्ट करते रहोगे, राइट। चलो सो आगे हुआ Water protectionism as each country sought to increase its employment by raising its tariffs. ठीक है कि भाई हम तो टैरिफ बढ़ा देंगे जिससे कि बाहर का सामान ना आए और मेरे देश में एम्प्लॉयमेंट जनरेट हो। So the end result was lower efficiency, less trade and certainly no increase in employment. Since that time, a lot of effort has been put into reducing trade barriers at various levels through several multilateral and regional agreements. We shall study the sup-, uh, supranational effect of these agreements on trade or commercial policy of our country. Globalization with increased worldwide independence is the offshoot of this development. वो कह रहे हैं कि इसी चैप्टर में इन सब चीजों के बारे में जो है स्टडी करना है। सो होपफुली यहाँ तक की बात समझ में आ गई होगी, जिसके लिए मेजरली हमें किसको स्टडी करना है, world trade organisation को। वो कह रहे हैं the next few years will be critical for the future of multilateral trading system, there are certain dangers. वो कह रहे हैं कि कुछ डेंजर्स है, क्या है वो पहले पढ़ लेते हैं। पहला, growth of regional trading blocs that will trade more with their own member countries and less with others. सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या हो जाएगा कि growth of regional trading blocs that will trade more with their own member countries and less with others. अब डब्ल्यूटीओ जैसी कंट्रीज में स्टूडेंट होता क्या है कि आप उनके साथ ट्रेड तो कर लोगे, लेकिन ट्रेड के साथ प्रॉब्लम क्या आएगी, ट्रेड के साथ प्रॉब्लम आपको ये आने वाली है कि यार जो डब्ल्यूटीओ के मेंबर्स हैं वो मेंबर कंट्री आपस में ट्रेड करना पसंद करेंगी, तो बाकी जो कंट्रीज हैं उनका इंटरेस्ट और उनके साथ दिक्कत आ जाएगी। Growth of state managed trade, अब क्योंकि इसको एक तरीके से चलाने वाले जो होंगे वो तो फिर मतलब एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल पे लोग होंगे, तो इसीलिए जो स्टेट वगैरह जो ट्रेड को मैनेज करेंगी उनमें फायदा होगा, जो शायद प्राइवेट लोग करें उनको इतना फायदा ना हो। High subsidies, tariff in agriculture products, high protectionism in agriculture and textile, absence of proper labour and environment standard. वो क्या है कि सब्सिडीज जो है वो बहुत ज्यादा दी जाएंगी, ठीक है। एग्रीकल्चर जो कि प्रमोट होना चाहिए उसमें क्या लग जाएंगे, टैरिफ लग जाएंगे। तो ये आपके पास है। तो प्रेजेंट चैप्टर में स्टूडेंट्स हमें क्या करना है, हमें प्रेजेंट चैप्टर में यही चीज समझनी है कि world trade organisation क्या था या गैट जो कि जनरल एग्रीमेंट और ट्रेड एंड टैरिफ्स क्या था, इनके क्या फंक्शन है, क्या लिमिटेशन है और ये किस तरीके से काम करते हैं, राइट। चलो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमें समझना है गैट और डब्ल्यूटीओ। तो पहले हमें समझना है गैट टू डब्ल्यूटीओ। पहले था गैट, फिर वो किस में कन्वर्ट किया गया, डब्ल्यूटीओ में, ठीक है। तो what is GATT? The General Agreement on Tariffs and Trade, an international organisation was created in 1947। 1947 का एक और इवेंट है जो बहुत आप लोगों को तो ऑब्वियसली बात है पता होगा, इंडिपेंडेंस ऑफ इंडिया। तो उसी टाइम पे क्या बनाया गया था, गैट भी बनाया गया था, right. With its headquarter in Geneva, Switzerland, it was created to propagate free trade through multilateral trade negotiations. सबसे इंपॉर्टेंट हमें ये समझना है कि इसका जो मेन काम था वो क्या था, फ्री ट्रेड को प्रमोट करना, ठीक है, ताकि मल्टीलेटरल ट्रेड नेगोशिएशन वगैरह करके आगे। GATT aim to raise standard of living incomes, full employment, optimal use of world's resources and sustainable development. जो गैट और डब्ल्यूटीओ जैसे कोई भी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन स्टूडेंट बनाई जाती हैं, इन ऑर्गेनाइजेशंस के मोटिव क्या होते हैं कि जो इनके मेंबर्स हैं उनको किसी भी तरीके से उन कंट्रीज के अंदर ट्रेड को एक्सपैंड करना, ताकि जो वहां के लोकल रिसोर्सेज हैं, चाहे वो ह्यूमन हो चाहे वो नेचुरल रिसोर्सेज हो, उनको ऑप्टिमम लेवल पे यूटिलाइज किया जा सके, right. So it was one of the most notable achievements of the post war era. The basic principle of GATT is that each member countries agrees to make unilateral tariff increase, thus preventing the outbreak of trade war, tariff war. Unilateral tariff का मतलब क्या हुआ कि अगर कोई एक टैरिफ बढ़ाएगा तो वही, मतलब जो गैट डिसाइड करेगा उसी अकॉर्डिंगली सारे सबके सब टैरिफ बैरियर्स बढ़ेंगे या घटेंगे, right. So there have been eight rounds of global trade talks since 1948. The last three rounds of GATT agreements, the Kennedy round completed in 1967, Tokyo round completed in 1979, and the Uruguay round, ठीक है, completed in 1993, have agreed to reduce world tariff substantially. कि भाई जितने भी मेंबर कंट्रीज हैं उनका वर्ल्ड जो टैरिफ है उसको रिड्यूस कर दो, तभी तुम अपने ट्रेड्स को प्रमोट कर सकते हो। But in fact the last round created a new body. जो लास्ट राउंड था गैट का, उसने एक नई बॉडी ही बना दी, जिस बॉडी का नाम हम क्या जानते हैं, world trade organisation, जिसको 1995 के अंदर बनाया गया। तो मतलब हम कह सकते हैं कि जो डब्ल्यूटीओ है, world trade organisation, वो कोई बहुत ज्यादा पुरानी ऑर्गेनाइजेशन नहीं है। आगे, सो आगे में क्या दे रखा है, It also created a new legal structure of multilateral trading. Under this, all members have equal mutual rights and obligations. Till the WTO was formed, all developing countries who were members of GATT enjoyed the rights but were exempt from most of their obligations to liberalize trade. वो कह रहे कि देखो हुआ क्या कि सबके पास जो मेंबर्स थे डब्ल्यूटीओ में उनके राइट भी बराबर थे, लेकिन उतनी ही रिस्पॉन्सिबिलिटीज भी थी। Till the WTO was formed, all developing countries who were members of GATT enjoyed the rights. मतलब जो गैट के मेंबर्स थे उनको राइट्स तो एंजॉय हो जाते थे, लेकिन उनको ना जो ऑब्लिगेशंस थे उसमें उनको कोई दिक्कत नहीं थी। But the obligations applied only to the developed countries. Such special treatments were phased out gradually over 7 year period 1995 to 2002. There is also a dispute settlement mechanism with greater power to enforce rulings over non-tariff barriers than in the past. तो अब हुआ क्या कि जब आप गैट के मेंबर होते थे तो आपने अपने राइट्स तो एंजॉय कर लिए कि भाई हाँ ये चीज ऐसे होनी है, ये चीज वैसे होनी है, लेकिन जो आपके ऊपर ऑब्लिगेशन आता था कि कि अगर आप उसके मेंबर हैं तो आपको इतना नेगोशिएट करना ही पड़ेगा, आप अपनी मर्जी से ट्रेड बैरियर डिसाइड नहीं कर सकते, वो ऑब्लिगेशंस आप नहीं करते थे। लेकिन डब्ल्यूटीओ के मेंबर बनने के बाद आपको वो भी करना पड़ा। ठीक है, आगे देखते हैं। In 1997, negotiation, negotiations involved agreements to lower trade barriers in telecommunication. वो कह रहे कि जो नेगोशिएशन थे वो क्या थे, टेलीकम्युनिकेशन के अंदर जो बैरियर्स है उनको कम करो।
फाइनेंशियल सर्विसेज को कम करो और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी को कम करो। अब इसके पीछे की वजह क्या है, बाकी चीजें क्यों नहीं? सुन, टेलीकम्युनिकेशन आप जानते हो प्रेजेंट टाइम में बिजनेस को ग्रो करने के लिए टेलीकम्युनिकेशन बहुत जरूरी है। आप सोच के देखो प्रेजेंट टाइम में भी if you want to call to Australia, US और कोई भी फॉरेन कंट्री में अगर आपको कॉल करना है, I am not talking about WhatsApp call, अगर एक नॉर्मल कॉल करना है तो कितना महँगा है, है ना। आई थिंक एक आपको पूरा पैकेज लेना पड़ता है जिससे कि आप उधर जाके जितना भी कुछ मिनट्स दिए जाएँगे, जिन मिनट्स को आप यूटिलाइज कर सकते हो, राइट। लेकिन वही अगर आज मैं कहता हूँ WHATS APP जैसे या फिर टेलीग्राम जैसे जो इतने सारे एप्लीकेशंस आ गए हैं, these applications will definitely help you कि आप कम्युनिकेशन जो है वो बहुत अच्छा एस्टैब्लिश कर सके। जितना अच्छा, जितना बेटर कम्युनिकेशन एस्टैब्लिश किया जाएगा स्टूडेंट, उतना ही ज्यादा ट्रेड करना आसान और अच्छा हो जाएगा, राइट। नेक्स्ट है financial services. Why financial services? क्योंकि स्टूडेंट फाइनेंशियल सर्विसेज में the most important thing is कि जब मैं कोई फाइनेंशियल सर्विसेज की बात करता हूं तो लाइक आज कंपनीज वहाँ से यहाँ पे आ रही है, तभी तो आपने पढ़ा था ना, हमने इस चीज को पढ़ा भी था कि जब आप इंटरनेशनल ट्रेड करते हो तो किस किस तरीके से फंडिंग आप ले सकते हो। तो फंडिंग लेने के लिए उस पर्टिकुलर कंट्री के स्टॉक मार्केट को, उस पर्टिकुलर कंट्री के अंदर बैंकिंग सिस्टम को आपको लिबरलाइज करना पड़ेगा, राइट। ठीक है, which were left incomplete in the Uruguay round. Okay, this was an important step because these agreements greatly increase the amount of trade covered by WTO rules and dispute settlement procedure, leading to larger trade volumes and clearing the way for a new global trade round, right? Chalo. By January 2002, the WTO had 144 member countries, including China, with 30 more including Russia hoping to join in. Since 1950, world export volumes have grown 21 fold. ये तो डेटा है, इसको छोड़ो, ये हमारे एग्जाम का पॉइंट ऑफ व्यू इंपॉर्टेंट नहीं है। ऑब्जेक्टिव्स, प्रिंसिपल, फंक्शन, स्कोप, ये इंपॉर्टेंट है, ये पढ़ते हैं। Unlike GATT, WTO has a permanent legal status with a set of rules, principles and procedure on multilateral trade agreement which are not binding on member countries. ठीक है, तो which are not binding on member countries मतलब इनके अपने ही प्रोसीजर होंगे। ठीक है, any member can stay out of an agreement without the need to sign the same. मतलब देखो जो मेंबर कंट्रीज है, आप मेंबर कंट्रीज है, आपने कोई भी एक एग्रीमेंट बनाया, लेकिन डब्ल्यूटीओ कहता है कि अगर आप उस एग्रीमेंट से अग्री नहीं करते या कुछ भी प्रॉब्लम है तो आप उससे बाहर रह सकते हैं, जैसे कि चाइना करता है। चाइना डब्ल्यूटीओ के प्रिंसिपल्स को या उसके किसी भी चीज को ज्यादा नहीं मानता, वो अपने हिसाब से ही ट्रेड वगैरह करना पसंद करता है। ऑब्जेक्टिव्स क्या है? Non discrimination, implying acceptance of any reciprocal tariff reduction negotiated by one country with any of its trading partners. ठीक है, वो कह रहे हैं कि देखो अगर मान लो एक तो नॉन डिस्क्रिमिनेशन होगा। नॉन डिस्क्रिमिनेशन कैसे कि डेवलपिंग कंट्री हो या डेवलप्ड कंट्री हो, जो टैरिफ बैरियर्स वगैरह जो भी चीजें बनाई जाएँगी वो सबके लिए सेम रहेंगे।
ऐसा नहीं कि यूएस एक डेवलपिंग डेवलप्ड कंट्री है ऑलमोस्ट, तो उसके लिए आप कुछ भी पॉलिसी बनाओगे तो उसके लिए एप्लीकेबल नहीं होगी, और मैं क्योंकि डेवलपिंग हूँ या अंडर डेवलप्ड हूँ तो मेरे लिए होगा, तो ऐसा नहीं हो सकता, राइट। आगे implying acceptance of any reciprocal tariff reduction negotiated by one country with any of its trading partners. तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि अगर मान लो कि किसी एक, मान लो जो आपका ट्रेडिंग पार्टनर है उसने किसी तरह का टैरिफ रिडक्शन वगैरह किया है, तो उस चीज को देखना, ठीक है, और उसके ऊपर अपनी सहमति वगैरह देना, ये एक ऑब्जेक्टिव है कि उसने सही किया है गलत किया है। Eliminations of non-tariff trade barriers such as quotas except for agricultural products and nations in balance of payment difficulties. अब ना ये आपको समझना पड़ेगा स्टूडेंट ध्यान से। देखो नॉन टैरिफ ट्रेड बैरियर्स हम पढ़ चुके हैं, उसके बारे में बात नहीं करना मैं, एक्सेप्ट फॉर एग्रीकल्चर प्रोडक्ट। जब से डब्ल्यूटीओ बना है, world trade organisation बना है, और इंडिया जब से डब्ल्यूटीओ का मेंबर बना है, तब से इंडिया को एग्रीकल्चर के फील्ड में बहुत प्रॉब्लम आई है। रीजन बीइंग स्टूडेंट की जो आपका एग्रीकल्चर सेक्टर है ना, वहां पे दिक्कत यह है कि जब से डब्ल्यूटीओ बना है उसने एग्रीकल्चरल सब्सिडीज को बहुत लेवल तक, बहुत एक्सटेंट तक कम कर दिया है, राइट। तो ये जो उन्होंने किया है which is not at all good, जो कहीं से कहीं तक भी सही नहीं है। तो एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स जो है उनके साथ प्रॉब्लम आई है, और अगर किसी कंट्री के बैलेंस ऑफ पेमेंट की डिफिकल्टीज है तो उस केस में वो नॉन ट्रेड टैरिफ जो ट्रेड बैरियर्स है उसको काम नहीं करता। जैसे एग्जांपल मैं आपको देता हूं, आपको पता होगा 2023 के अंदर पूरे वर्ल्ड में जो फूड प्राइसेस है वो आए थे, जिसपे इंडिया ने क्लियर बोला था कि जो वीट और राइस है, मेजरली राइस के बारे में बात हुई थी, राइस का एक्सपोर्ट हम नहीं करेंगे भाई, हम तो कोटा लगा रहे हैं कि हम इतना ही एक्सपोर्ट कर सकते हैं, इससे ज्यादा एक्सपोर्ट हम नहीं करेंगे, क्योंकि पहले हम अपनी जो कंट्री है उनकी कंजम्पशन को देखेंगे। जब उनकी कंजम्पशन फुलफिल हो जाएगी then we can think on कि हाँ हमें रिडक्शन करना है या नहीं करना है, राइट। फिर conciliations among nations involving solving trade disputes, अगर किसी भी तरह का ट्रेड डिस्प्यूट आ जाता है कंट्रीज के बीच में तो उसको कंसल्ट वगैरह करके सॉल्व करना, राइट। आगे Important objectives of the WTO are the following. These are sought to be imported, uh, import through more rigorous and tougher enforcement of policy of export competition, market access and free trade. Implementation of the new world trade system as a visualized in the agreement. सबसे पहले एक नया ट्रेड सिस्टम स्टैब्लिश करना, जैसा कि मैं बार-बार बोल रहा हूं, ट्रेड सिस्टम इस तरीके का स्टैब्लिश करना कि जो कंट्रीज आपस में ट्रेड कर रही हैं, जितनी भी कंट्रीज हैं उन कंट्रीज के बीच में अग्रीमेंट्स जो हैं उनको इस तरीके से डेवलप करना कि कोई एक कंट्री दूसरी कंट्री के साथ किसी तरह के टैरिफ या नॉन टैरिफ बैरियर्स के साथ सामने ना आए।
क्योंकि अगर इस तरह की चीजें होंगी तो मेंबर बनने का कोई फायदा नहीं, right. Next, promotion of world trade so as to benefit each country. World trade organisation का जो सबसे बड़ा काम है वो क्या है? प्रमोशन का काम है, ठीक है। प्रमोशन का काम कैसे है? क्योंकि you just want to promote your trade more and more. आप चाहते हो कि आप अपने ट्रेड को ज्यादा से ज्यादा क्या करो, प्रमोट करो। क्योंकि देखो एक बात समझो सुनो, आज मैं अफ्रीका को लेकर के बात करता हूं। अफ्रीका के बहुत सारे पार्ट के अंदर बहुत से रिसोर्सेज हैं, लेकिन अनटैप्ड है, यूटिलाइज नहीं हो पा रहे। तो world trade organisation का काम है किसी तरीके से हर जो उसके मेंबर कंट्रीज हैं वहां पे ज्यादा से ज्यादा ट्रेड लेके आना। क्योंकि world trade organisation सिर्फ ट्रेड को प्रमोट नहीं करना चाह रहा, वो चाहता है कि जो कंट्रीज हैं उनके जो रिसोर्सेज है उनका बेटर यूटिलाइजेशन किया जा सके। क्योंकि यार देखो, आपके पास रिसोर्सेज हैं, जब तक आप उनको यूटिलाइज नहीं करोगे तब तक आप डेवलप नहीं करोगे। अगर वर्ल्ड में 193 कंट्रीज के हिसाब से अगर मैं बात करूं, उन 193 कंट्रीज में 5 कंट्रीज भी बढ़ गई, बाकी सारी पीछे हैं, 10 कंट्रीज बढ़ गई, 50 कंट्री बढ़ गई, बाकी पीछे, तो वर्ल्ड एज अ ग्लोब तो अपलिफ्ट नहीं हो पाया ना। वर्ल्ड एज अ ग्लोब तो कंप्लीट अपलिफ्टमेंट तब होगा जब सारे देश उतने ही खुशहाल हो। आज हम देखते हैं कि स्विट्जरलैंड एक ऐसा देश है जहां पे लोगों की पर कैपिटा इनकम दुनिया में ऑलमोस्ट सबसे ज्यादा, स्विट्जरलैंड, लग्जमबर्ग जैसे देशों के अंदर जहां लोगों के पास बहुत पैसा है। और दूसरी तरफ हम देखते हैं सूडान, इथियोपिया जैसे भी देश बैठे हुए हैं, राइट। अब ये कुछ ऐसे देश बैठे हुए हैं जहां पे खाने के लिए ही चीजें नहीं है, हाई लेवल ऑफ करप्शन है, तो क्या फायदा? एक तरफ आप इतनी ऊंची ऊंची बिल्डिंग देख रहे हो और दूसरी तरफ आप देख रहे हो कि लोगों के पास झोपड़ी जैसी भी जो चीजें वो भी रहने के लिए नहीं है, ठीक है, ठीक ठाक झोपड़ी भी नहीं है रहने के लिए। तो इसलिए ट्रेड को बेनिफिट करना, क्योंकि जब तक इंटरनेशनल ट्रेड आपका नहीं बढ़ेगा, जब तक देश में ट्रेड नहीं बढ़ेगा, तब तक कंट्री में एम्प्लॉयमेंट नहीं बढ़ेगा, इनकम नहीं आएगा। और ये बातें हम ऑलरेडी काफी बार डिस्कशन कर चुके हैं। Ensuring that developing countries are able to secure a better balance in the sharing of benefits from the expansion of foreign trade. इस चीज को देखना कि जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं वो क्या करें, वो एक अपना बैलेंस बना सके, मतलब उनको बेनिफिट हो सके जब वो फॉरेन ट्रेड में एंटर कर रहे हैं तो वो एक बैलेंस क्रिएट कर सके। किस तरह का बैलेंस, जिसमें कि वो जब अपना फॉरेन ट्रेड एक्सपैंड कर रहे हैं कि मैं आज इस कंट्री से लेके दूसरी कंट्री में अपना फॉरेन ट्रेड लेकर के जा रहा हूं, तो एक बैलेंस मैं क्या कर सकूं, बना सकूं, ताकि जो मेरी डेवलपमेंट नीड्स हैं मैं उनको फुलफिल कर सकूं, ठीक है। क्योंकि डेवलपमेंट नीड्स में I need more forex, क्योंकि जब मेरे पास फॉरेक्स आएगा तो ही तो मैं बाहर के जो देश हैं उन देशों से उनकी कैपिटल टेक्नोलॉजीज को अपने देश में ला पाऊंगा। उसके लिए मुझे मनी चाहिए, वो मनी के लिए मुझे लगातार कुछ ऐसे सिस्टम को डेवलप करना पड़ेगा कि मेरा सामान फॉरेन के लोग ज्यादा से ज्यादा खरीदे, क्योंकि जब तक वो सामान नहीं खरीदेंगे स्टूडेंट, मेरे पास पैसा नहीं आएगा। और अगर वो अपने देशों में टैरिफ लगा के रख देंगे या नॉन टैरिफ लगा देंगे तो मेरा सामान तो पहुंच ही नहीं पाएगा, तो इस हिसाब से मैं कभी डेवलप ही नहीं कर पाऊंगा। तो इस तरीके का एक सिस्टम बनाना कि डेवलपिंग कंट्रीज के पास इनफ मतलब एम्पल रिसोर्सेज फॉरेक्स आ जाए जिससे कि वो अपनी नीड्स को बैकअप कर सके। Breaking hurdles to an open world trading system to faster economic growth through free trade. ठीक है, ये फ्री ट्रेड लिखा हुआ है, बट फ्री ट्रेड कि ऐसा सिस्टम डेवलप करना जहां पे ट्रेड फ्री हो। फ्री का मतलब बार बार स्टूडेंट किससे होता है? फ्री का मतलब होता है बैरियर से। फ्री का मतलब ये नहीं कि आपको सामान मुफ्त में देना है दूसरे देशों को, आपको बैरियर्स को एलिमिनेट करना है as much as you can, जितने ज्यादा आप कर सकते हैं। आगे, raising competitiveness among trading partners to benefit consumers through global integration। ठीक है, वो कह रहे हैं कि कंपटीशन को बढ़ाना। देखो कंपटीशन के केस में हमेशा कंज्यूमर्स को बेनिफिट होता है। As I told you earlier in the previous lectures, आज कंपटीशन है तो I will try my level best कि मैं आपको बेस्ट से बेस्ट क्या कर सकूं, जो गाइडेंस है वो दे सकूं। आप इस लेवल पे हो स्टूडेंट्स के आपको पढ़ाने से ज्यादा गाइडेंस की रिक्वायरमेंट है that how to frame your answers, what is the concept. ठीक है, क्योंकि आप इतने समझदार हैं। अब कंपटीशन नहीं होता और मुझे पता चल जाता जी हाँ इकोनॉमिक्स का, बिजनेस स्टडीज का, इंटरनेशनल बिजनेस का टीचर अकेला मैं ही हूं। ठीक है, अब अगर अकेला टीचर मैं आऊंगा तो मैं एफर्ट्स नहीं डालूंगा, मैं इतनी मेहनत नहीं करूंगा, मैं आऊंगा रीडिंग करूंगा और चला जाऊंगा। मैं कहूंगा चलना, जिसने देखना है देख लेगा, नहीं देखना है नहीं देखेगा, क्योंकि मेरी मोनोपोली है। Because we are living in a world which is full of competition in almost every sphere. So उस केस में I need to staff, staff for the success, staff for to break that competition कि भाई नहीं मुझे बेस्ट से बेस्ट पढ़ाना है, तभी मेरे लेक्चर्स को बच्चे जो हैं, स्टूडेंट्स जो है वो ज्यादा से ज्यादा देखेंगे and I will get more and more views in terms, I will get more customer and it will be a more profitable venture situation for me. तो डब्ल्यूटीओ करता है कॉम्पिटिटिवनेस जो है वो ट्रेडिंग पार्टनर्स के बीच में बढ़ाता है कि भाई तुम दोनों सामान बनाओ, ये ये जो बैरियर्स तुमने लगा रखे ट्रेड नॉन ट्रेड वाले ये मत करो, तुम अपने देश के लोगों को पूरी तरीके से ओपन वर्ल्ड मार्केट में जाने दो और देखने दो ना कि तुम्हारे जो लोकल प्रोडक्ट है और जो उनके जो प्रोडक्ट है उनमें क्या वेरिएशन है। अगर तुम एक्चुअली में अच्छे प्रोडक्ट बना रहे हो तो इससे सच में कोई फर्क नहीं पड़ेगा कि कोई सामान यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका से आ रहा है या कोई सामान लंदन से आ रहा है या उससे कनाडा से, न्यूजीलैंड से, कहीं से भी आ रहा है। आप ये बात समझ रहे हो students? All the thing that you want is कि आपको बेटर क्वालिटी मिले। सच में इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि ये चीज यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की तो अच्छी ही होगी, ऐसा तो नहीं है। चाइना अपने देश में तो बहुत अच्छे गुड्स बना के देता है, लेकिन जब चाइना को हमारी कंट्री के अंदर सामान बेचना होता है तो वो डंपिंग का इस्तेमाल करता है कि लो क्वालिटी के गुड्स को हमारे देश में डंप कर देता है। तो ये चीज करना, राइट, मतलब ये चीज करना एज इन कि आप कस्टमर को ऑप्शंस दो, दूसरी कंट्रीज को आने दो, उनके प्रोडक्ट्स को आने दो और फिर एक फेयर कंपटीशन करो, not on the prices और रिस्ट्रिक्शंस। दो Competition on the basis of quality, कि आप क्या स्टैंडर्ड का प्रोडक्ट दे पा रहे हो, right. So enhancement of production and productivity levels to improve the world level employment. अब ये कैसे हो सकता है? क्योंकि जब मैं ट्रेड बैरियर्स को हटा दूँगा तो दुनिया के जो देश है वो अपने ट्रेड को एक्सपैंड करेंगे कि भाई उस देश में भी सामान बेचते हैं, उस देश में भी सामान बेचते हैं। And when you are expanding your trade, जब आप अपने ट्रेड को ज्यादा से ज्यादा दूसरे देशों के साथ मिलकर के एक्सपैंड कर रहे हो तो इसमें होगा क्या, इसमें सबसे पहले आपकी प्रोडक्शन बढ़ेगी, तो एनहेंसमेंट ऑफ प्रोडक्शन, प्रोडक्शन बढ़ेगी और प्रोडक्टिविटी लेवल बढ़ेगा, क्योंकि आप जब दूसरे देशों के सामान बेचोगे तो आपको उसके अकॉर्डिंग ही तो आउटपुट क्रिएट करना पड़ेगा ना, तो ज्यादा से ज्यादा प्रोडक्शन और प्रोडक्टिविटी प्रमोट हो पाएगी, जिससे एम्प्लॉयमेंट भी जाएगा। नेक्स्ट है expansion and optimum utilization of world resources. जो आपके वर्ल्ड रिसोर्सेज हैं, ठीक है, उनका ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन हो पाएगा। कैसे हो पाएगा ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन स्टूडेंट्स? क्योंकि रिसोर्सेज है, अभी तक आप सिर्फ अपने डोमेस्टिक लेवल की जो रिक्वायरमेंट्स थी उनको पूरा कर रहे थे, but now you are expanding your trade. जब आप अपने ट्रेड को एक्सपैंड कर रहे हो तो जो वर्ल्ड लेवल पे रिसोर्सेज है उनका क्या हो पाएगा, यूटिलाइजेशन हो पाएगा, right. Next, improvement of the level of living for the world population and accelerating economic development of the member countries. तो अब नेक्स्ट हमारे पास क्या है, improvement of the level of living for the world population. ठीक है, जो वर्ल्ड पॉपुलेशन है उनके लिए एक स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को बढ़ाना। कैसे? जितने रिसोर्सेज तुम्हारे पास हैं उनका जितना अच्छा इस्तेमाल करोगे उतने तुम बेटर होगे। देखो एक बात समझाता हूँ स्टूडेंट, यहाँ पे ना बार बार रिसोर्सेज के इस्तेमाल से मैं बोलना क्या चाह रहा हूँ, क्योंकि कई बार ना एक चीज ना कोइंसाइड की जाती है। कोइंसाइड क्या की जाती है कि हमें लगता है कि अगर हम अपने ट्रेड को एक्सपैंड कर रहे हैं और वर्ल्ड वाइड लेवल पे ट्रेड वगैरह को जो है बढ़ाया जा रहा है तो उसमें एक दिक्कत आएगी। दिक्कत ये आएगी कि भाई जो मेरे नेचुरल रिसोर्सेज हैं वो डिप्लीट होते जाएँगे, नेचुरल रिसोर्सेज बर्बाद होते जाएँगे। ठीक है, ये चीज होती है ना, हम लगातार सुनते हैं कि भाई ये देखो ये डेवलपमेंट हो गया तो ऐसा रिसोर्सेज खराब हो गए। स्टूडेंट देखो, जब डेवलपमेंट बिना ज्ञान के किया जाता है, दिखावे में किया जाता है, that will lead to natural disasters. ठीक है, आप यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका को देखो, आप यूरोप के किसी भी पार्ट को देखो, आप मतलब जैसे स्विट्जरलैंड हो गया, लग्जमबर्ग हो गया, जर्मनी हो गया, या फिर आप ऑस्ट्रेलिया को देखो, न्यूजीलैंड को देखो, क्या ये डेवलप्ड कंट्रीज नहीं है? ऑफ कोर्स ये डेवलप्ड कंट्रीज है, इनके पास बहुत डेवलपमेंट है, इनके पास हर एक चीज है, ऐसा तो मुझे नहीं लगता कि इनके पास कुछ नहीं है। लेकिन डिस्पाइट देयर इंडस्ट्रियलाइजेशन उनका एनवायरमेंट इंटैक्ट है, बिकॉज लोग यहाँ से क्लियर हैं that we want development but not at the cost of society. But the problem with our country, India, is that we want development, but without any, like, हमें, हमें कोई भी फर्क नहीं पड़ता है कि क्या बर्बाद हो रहा है, उससे कोई मतलब नहीं है। हमें इस बात का मतलब है क्या मुझे फायदा हो रहा है, दैट्स इट।
क्या खराब हो रहा है, क्या नुकसान हो रहा है, वो मुझे मतलब नहीं है, मैं कैलकुलेट करता हूं मेरा प्रॉफिट क्या है। सो इंडस्ट्रियलाइजेशन में मुझे लगता है कि if it is increasing pollution I don't give a damn, if it's like exploiting my natural resources again I don't give a damn. बस मुझे फर्क पड़ता है मेरे टर्नओवर से कि मेरा टर्नओवर बढ़ रहा है तो ठीक है। लेकिन जो world trade organisation है वो आपके सस्टेनेबल डेवलपमेंट वाले कॉन्सेप्ट को ध्यान में रखते हुए बिजनेस को प्रमोट करने की बातें करता है। वो ये नहीं कहता कि आप कुछ भी ट्रेड करने लग जाओ जिससे कि आपकी कंट्रीज को नुकसान हो, ऐसा नहीं करना है। What you have to do is कि ज्यादा से ज्यादा you need to focus कि आप ऐसे ट्रेड के सिस्टम को डेवलप करें जो सस्टेनेबल हो। आज पैसा कमा रहे हैं that is okay, but हम ऐसा सिस्टम बनाएं कि वो हम ईयर ऑन ईयर यूज कर सके उस सिस्टम को to generate more and more wealth. That is the idea, right students? चलो।